हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, क्लासेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के अंतर्गत काफ़ी कुछ पढ़ लिया था हमने पिछली क्लास में, बहुत कुछ पढ़ लिया था प्यारे दोस्तों। और दिल्ली सल्तनत की हम चर्चाएं कर रहे थे और दिल्ली सल्तनत के बारे में आगे चर्चा जा रहे हैं प्यारे दोस्तों। तो जुड़े रहिए dj sir classes के साथ और पढ़ते रहिए, सफलता के चम आपकी में हो ऐसा कार्य करते रहिए प्यारे दोस्त। लगातार जुड़िए हमारे साथ और लगातार बने रहिए हमारे साथ प्यारे। हम ले चलते हैं आपको दिल्ली सल्तनत की ओर। दिल्ली सल्तनत में हमने पिछली क्लास में जो चर्चाएं की थी प्यारे दोस्तों, किसके बारे में? कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में चर्चा के बारे में कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में चर्चाएं की थी, किस प्रकार से इसने दिल्ली में दिल्ली में किसकी स्थापना की थी, gulam vansh की स्थापना की थी, gulam vansh की चर्चाएं की थी, gulam vansh की चर्चाएं करते साथ हमने ऐबक के बारे में पढ़ता, क्या क्या निर्माण करवाया, कैसे प्रकार से करवाया, सारी चर्चाएं हम कर चुके थे। उसके बाद जो कहा जाता है कि इसकी मृत्यु हो जाती है, मृत्यु होने के साथ कहा जाता है कौन शासक बनता है, इसका शासक बनता है प्यारे दोस्तों का पुत्र आराम शाह शासक बनता है। कौन बन जाता है भाई? क्या पढ़ रहे हैं हम? दिल्ली सल्तनत। तो दिल्ली सल्तनत में क्या पढ़ रहे हैं? gulam vansh. क्या पढ़ रहे हैं? gulam vansh. और gulam vansh आराम शाह की बात, आराम शाह कौन था भाई? ये कुतुबुद्दीन ऐबक का पुत्र था। ये जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, ये शासक बनता है यानी कि बारह सौ दस में, बारह सौ दस से बारह सौ दस में ही रहता है, वहाँ तक लगभग आठ आठ माह तक शासन करता है, वहाँ तक आठ माह तक शासन करता है। बारह सौ दस का या कई जगह ग्यारह भी मिलता है, बारह सौ दस या बारह सौ ग्यारह, ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान का थोड़ा सा कंट्रोवर्सी मिल, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेने की। बारह में मृत्यु हो गई थी, कोई कहता है कि ग्यारह तक चला गया था इसका शासनकाल, और ग्यारह के बाद किसका, इसके बाद जो आएगा बनेगा। तो ये किसका पुत्र था प्यारे दोस्तों? सबसे पहले तो ये पुत्र था, किसका पुत्र था? ये ऐबक का पुत्र था। क्या? ऐबक का पुत्र था, ऐबक का पुत्र था, ऐबक का पुत्र था, ठीक है। का पुत्र था ये, ऐबक का पुत्र था, ठीक है। इसके बारे में कहा जाता है कि इसने अपने जीवन काल में कोई विशेष कार्य नहीं, और विशेष कार्य करता है क्या कि ये कुछ समय के लिए तो शासक बना, और शासक बनने के पश्चात यहाँ के लोगों के ऊपर एक अयोग्य शासक था। कैसा शासक था प्यारे दोस्तों? अयोग्य शासक था। ये क्या था? अयोग्य शासक था। और अयोग्य शासक होने के कारण यहाँ की जनता ने, यहाँ की जनता ने, यहाँ की जनता ने इसको क्या, जनता ने इसको नकार दिया। और जो जनता ने, जनता ने इसको, जनता ने इसको, जनता ने जनता ने इसको तो क्या किया, नकार दिया, नकार दिया। और इसके बाद यहाँ के कुछ जो सरदार होते हैं, ये सरदार होते हैं, उन सरदारों के द्वारा भी इसको क्या कर दिया गया, हटा देने की कोशिश की गई। सरदारों द्वारा भी, सरदार सरदारों द्वारा भी इसको हटाने की कोशिश की, को हटाने की कोशिश की गई। के पश्चात बात करें, एक था इस्माइल, कौन था? इस्माइल खां था। और इस्माइल खां के बारे में कहा जाता है कि इस्माइल खां किसको, ऐबक जब की मृत्यु होती है प्यारे दोस्तों, ऐबक की मृत्यु होती है तो ऐबक की मृत्यु के समय इल्तुतमिश जो था बदायूं का गवर्नर हुआ करता था। इल्तुतमिश कहाँ का गवर्नर था? बदायूं में नियुक्त कर रखा था। उसकी मृत्यु के समय प्यारे दोस्तों क्या होता है कि वो बदायूं में था, बदायूं में उसको संदेश मिलता है किसका, इस्माइल खां का। और इस्माइल खां के द्वारा इसको बुला लिया जाता है किसको, इल्तुतमिश को। जब इसको पता चलता है किसको, इसको आराम शाह को पता चलता है कि ऐसी ऐसी बात है, सरदारों ने किसको, इल्तुतमिश को न्योता दिया है। न्योता क्यों दिया है भाई, यहाँ का शासक बनाने के लिए न्योता दिया है। तो तो पता चलता है तो ये रवाना होता है और युद्ध नामक युद्ध का युद्ध करता है। कौन सा युद्ध लड़ता है? युद्ध का युद्ध लड़ता है। कौन सा युद्ध का युद्ध, युद्ध कौन सा युद्ध लड़ता है पर दोस्तों? युद्ध का युद्ध लड़ता है। कौन सा युद्ध? युद्ध का युद्ध होता है इनके बीच, इन दोनों के बीच युद्ध का युद्ध होता है। ये युद्ध का युद्ध एक प्रकार से क्या है, ये उत्तराधिकारी युद्ध। क्या है ये? उत्तराधिकारी युद्ध की तरह ही मान लीजिए, या फिर उत्तराधिकारी तो नहीं कहेंगे क्योंकि ये गुलाम था और ये एक प्रकार से शासन हस्ताने के लिए युद्ध था। युद्ध का युद्ध किस किस के बीच होता है? ये होता है अपने इल्तुतमिश के बीच, इल्तुत इल्तुतमिश इल्तुतमिश और के बीच होता है इल्तुतमिश वर्सेज मिस वर्सेज वर्सेज आराम शाह। कौन? आराम शाह, आराम शाह। इस युद्ध में कहा जाता है इल्तुतमिश विजय हो जाता है। कौन विजयी हो जाता है? इस युद्ध में विजयी हो जाता है। और ये आराम शाह क्या होता है, मृत्यु हो जाती है इसकी, ये मारा जाता, आराम शाह को क्या कर दिया जाता है, में मार दिया जाता है, मार दिया गया। ठीक है, आराम शाह को मार देता है। मार देने के पश्चात यहाँ पर जो सत्ता स्थानांतरित करने का काम करता है तो कौन करता है प्यारे दोस्तों? इल्तुतमिश हो जाता है। इल्तुतमिश ये होने जाने के पश्चात कहा जाता है कि युद्ध का युद्ध जो होता है ये 1211 में हुआ था प्यारे दोस्तों, और 1211 में जनवरी में हुआ था। और जनवरी में भी कहा जाता है युद्ध का युद्ध ये जनवरी में माना जाता है। कब माना जाता है? जनवरी जनवरी 1211 में। कब माना जाता है भाई? जनवरी 1211 में ये युद्ध हुआ था और इसमें कौन विजय हो जाता है, ठीक है, इस युद्ध में। अब आपको थोड़ा सा और ले चलता हूँ। आठ माह तक इसने शासन किया। आराम शाह का जो शासन रहा था आठ माह तक इसका शासन रहा था। किसका शासन रहा था? आठ माह तक। यहाँ लिख देता हूं मैं, आठ माह तक, आठ माह तक शासन किया था। किसने? आराम शाह ने शासन, इसने शासन किया, शासन किया। आठ माह तक आराम शाह ने शासन किया था। और आठ माह तक शासन करने के पश्चात क्या होता है कि यह क्या करता है कि अपने आप को क्या कर लेता है कि उनके सरदारों के बीच में इनको अपना वर्चस्व नहीं बना पाता, और वर्चस्व नहीं बना पाता एक अयोग्य उत्तराधिकारी होने के कारण या अयोग्य शासक होने के कारण इसको हटाना चाहते हैं। इल्तुतमिश इसका जीजा लगता था। क्या? इल्तुतमिश, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश इसका क्या लगता था भाई? जीजा लगता था। इल्तुतमिश इसका क्या लगता था? इल्तुतमिश इसका का जीजा लगता था। क्या लगता था भाई? जीजा लगता था, ठीक है, जीजा जी थे इसके में, क्योंकि आपको पता है कि जो ऐबक था, ऐबक ने कहाँ पर एक ग्वालियर युद्ध हुआ था, ग्वालियर युद्ध में विजय के पश्चात इसका इसका, इसका विवाह कर दिया था। किसका साथ? अपनी पुत्री के साथ। किसका? ठीक है, तो इल्तुतमिश का विवाह इसकी बहन से हुआ था, इस कारण ये जीजा लगता था, ठीक है। तो इसकी रामलीला खत्म कर देता है, इसको मार दिया जाता है। और मार देने के पश्चात प्यारे दोस्तों कौन शासक बनेगा? अब नेक्स्ट जो शासक बनने जा रहा है वो कौन बनेगा आपका? के बाद इल्तुतमिश। कौन शासक बनेगा भाई? इल्तुत, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश शासक बनता है। इल्तुतमिश जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, कई जगह तो 1210 से ही मिलता है इसका शासनकाल, और कई जगह 1211 से मिलता है। वैसे 1210 से ही ज़्यादा सही रहता है, ठीक है, क्योंकि कई सारे इतिहासकार इस युद्ध, युद्ध के को 11 में मान लेते हैं, कई सारे 10 में मानते हैं। इस कारण देखिए अलग अलग जानकारी मिलती है, लेकिन 1236 तक रहता है। कहाँ तक रहता है? 1236 तक रहता है। ये दोनों जानकारियाँ आप ध्यान रखनी है, कहाँ से कहाँ तक इसका जो शासनकाल माना जाता है इल्तुतमिश का। और वैसे दोनों एक जैसे आंसर नहीं आएंगे ऑप्शन में, ठीक है प्यारे दोस्तों। अब कंडीशन क्या होती है कि यहाँ पर इल्तुतमिश शासक बन जाता है। क्या बन जाता है भाई? इल्तुतमिश शासक बन जाता है। और शासक बन जाने के पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है, क्या घटनाएं घटित होती है, इसके बारे में हम जानकारियां प्राप्त करेंगे। किसके बारे में? इल्तुतमिश के।
सबसे पहले ये जो इल्तुतमिश है इल्बारी तुर्क था। क्या था भाई? इल्बारी तुर्क था। ध्यान से समझना, एक एक चीज आपके जहन में उतर जानी चाहिए प्यारे दोस्तों। एक एक चीज को ध्यान से सुनोगे पूरी कहानी समझ में आ जाएगी आपको। ये किसका? इल्बारी तुर्क था। इल्बारी तुर्क होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों ये बहुत सुंदर था। क्या था? इसके जो पिता माने जाते वो आलम खां थे, तुर्किस्तान के हुआ करते थे। कहाँ के हुआ करते थे? तुर्किस्तान के हुआ करते थे। आलम खां इसके पिता थे। ये कहा जाता है अपने पिता की एक बहुत सुंदर संतान था और सुंदर संतान होने के कारण प्यारे दोस्तों इसके जो भाई थे, इसके भाई थे इससे ईर्ष्या किया करते थे। क्या किया करते थे? ईर्ष्या किया करते थे। और इसके जो पिता थे प्यारे दोस्तों आलम खां, वो इससे कहा जाता है बहुत मोहब्बत किया करते थे, बहुत प्यार किया करते थे, इसे अपने नजदीक रखा करते थे। किसको? इल्तुतमिश को। इसकी बात करें इल्तुतमिश की। अब इल्तुतमिश को इसके भाई क्या करते हैं, ये दस ग्यारह साल का ही था उसी समय कहा जाता है कि पिताजी तो इससे बड़ा प्रेम करते हैं और ये चिढ़ हो जाती है इसके भाइयों के बीच। और इसके भाइयों के बीच चिढ़ हो जाने के पश्चात इसके भाई इल्तुतमिश के भाई इसको कि, किसको बेच देते हैं? इसको बेच देते हैं। इसके पिता को पता ही नहीं चलता और इसको बेच देते हैं, एक घोड़े के व्यापारी को बेच देते। तो इल्तुतमिश को इसके भाइयों द्वारा घोड़े के व्यापारियों को बेच दिया जाता है। घोड़े का व्यापारी एक प्रधान काजी को बेच देता है। ध्यान से समझना, मैं गोली लगा रहा हूं पहले तो, फिर ये चीज समझ लेना। तो सबसे पहले इसको लिखें, ये इल्बारी तुर्क था, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश मिस इल्बारी तुर्क था। कौन सा? इल्बारी, इल्बारी तुर्क था, इल्बारी, इल्बारी तुर्क था। क्या था भाई? इल्बारी तुर्क था ये, ठीक है। इसके पश्चात बात करें कि पिता, पिता कौन थे? आलम खां। इसके पिता का नाम मिलता है हमें आलम खां, ठीक है। आलम खां इसके पिता थे। इसकी बात करें, ये कहा जाता है ये गुलामों का गुलाम भी कहलाता है। इसके बाद बात करें इसके भाइयों ने, इसके भाइयों ने, इसके भाइयों ने इसको बेचा। इसको इल्तुतमिश को भाइयों ने इल्तुत, इल्तुतमिश को बेचा। किसको बेचा ये ध्यान से सुनना। ये पहले तो किसको बेचा भाई? इसके भाइयों के द्वारा तो इसको किसको बेचा गया? एक घोड़े के व्यापारी के को। किसको? घोड़े के व्यापारी को बेच दिया गया। व्यापारी को बेचा, घोड़े के व्यापारी को बेचा। घोड़े के व्यापारी ने, घोड़े के व्यापारी ने इसको कहा जाता है प्रधान, प्रधान।
काजी को बेचा, को बेचा भाई, प्रधान काजी को बेच दिया। प्रधान काजी ने भी इसको क्या किया, फिर बेच दिया। और फिर बेचकर कहा जाता है कि ये प्रधान काजी था, प्रधान काजी ने किसको बेच दिया, सॉरी प्रधान काजी था, और प्रधान काजी के द्वारा कहाँ बेच दिया गया, तो एक बार फिर बेचा गया। और एक बार फिर बेचने के पश्चात कहा जाता है कि फिर इसके बाद कहा जाता है कि इसको फिर बेच दिया गया। बेच देने के पश्चात इसको ऐबक जो है आपका, ऐबक जो का गुलाम था, गोरी का गुलाम हुआ करता था, कुतुबुद्दीन ऐबक गोरी की सेना में हुआ करता था। और उसी समय ऐबक ने इसको खरीद लिया। इसने ऐबक ने इसको खरीद लिया और ऐबक ने इसको खरीद कर प्यारे दोस्त ऐबक ने, ने खरीदा भाई, ऐबक ने इसको खरीद लिया, ने खरीद लिया, ऐबक ने इसको खरीद लिया। चलेगा, किसकी बात कर रहे हैं हम, ऐबक की। ऐबक के द्वारा इसने खरीद लिया, किसने, ऐबक ने, किसने, ऐबक। और ऐबक किसका गुलाम था इस समय, गोरी का। किसका, गोरी, गोरी का गुलाम था। और गोरी का गुलाम होने के कारण ऐबक किसका गुलाम था, गोरी का गुलाम था। तो गोरी के गुलाम ऐबक ने इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को एक हजार, एक लाख, एक, एक लाख, एक लाख जीतल में खरीदा था। जीतल, जीतल में खरीदा, क्या जीतल में खरीदा था भाई, एक लाख जीतल में खरीदा। ठीक है, कितने जीतल में खरीदा, ऐबक ने इल्तुतमिश को एक लाख जीतल में खरीद लिया। और खरीद लेने के पश्चात इसने कहा जाता है धीरे धीरे क्या प्यारे दोस्तों, जब खोखरों का 1205 में विद्रोह हुआ था और खोखरों का विद्रोह के समय कहा जाता इसने जबरदस्त प्रदर्शन दिखाया। गोरी को क्या किया, जबरदस्त प्रदर्शन दिखाया खोखरों के प्रजाति के विद्रोह को दबाने के लिए। और कहा जाता है कि दबा दिया जाता है 1205 में। और 1205 में इस विद्रोह को दबाने में इसकी सफलता हासिल कर ली थी प्यारे दोस्तों। इसके समक्ष, गोरी के समक्ष, जब गोरी के समक्ष इसने क्या किया था प्यारे दोस्तों, अच्छा प्रदर्शन किया, तो गोरी ने इस युद्ध के बाद ऐसा कहा था कि तेरे को गुलामी की दासता से आजाद कर दूंगा। क्या कहा था इसको, गुलामी की दासता से तेरे को आजाद कर दूंगा, मुक्त कर दूंगा। ऐसा किसने कहा था, गोरी ने। किसके लिए कहा था, इल्तुतमिश के लिए कहा था। ठीक है प्यारे दोस्तों।
बाद में गोरी की मृत्यु हो जाती है। कहा जाता है इन्हीं खोखरों के द्वारा, इन्हीं खोखरों के द्वारा जेमक नामक स्थान पर, जेमक नामक स्थान पर फिर खोखरों का विद्रोह हो जाता है। कोई ये मध्य एशिया से खोखरों के विद्रोह को दबाने के लिए जब गोरी वापस आ रहा होता है तो उसी समय जेमक नामक स्थान पर कहा जाता है कि इसको मार दिया जाता है गोरी को 1206 में। ठीक है प्यारे दोस्तों, 1206 में गोरी की मृत्यु हो जाती है। गोरी की मृत्यु के पश्चात ऐबक क्या करता है, कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली में या यहाँ पर gulam vansh की स्थापना करता है और gulam vansh की स्थापना कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों अब देखिएगा ऐबक की मृत्यु कब हो जाती है, 1210 में ऐबक की मृत्यु हो जाती है। ऐबक की मृत्यु के पश्चात सॉरी इल्तुतमिश की 1210 में ऐबक की मृत्यु हो जाती है। ऐबक की मृत्यु के पश्चात उसका पुत्र आराम शाह शासक बनता है, जो अयोग्य उत्तराधिकारी बनता है और अयोग्य उत्तराधिकारी होने के कारण वहाँ के सरदार वगैरह जो थे उसके जो शासन संचालित करने का काम किया करते थे उनके द्वारा किसको इल्तुतमिश को नोता दिया गया, इल्तुतमिश को बुलाया, क्योंकि इस समय ये बदायूं में था और बदायूं का गवर्नर बना रखा था या हाकिम नियुक्त कर रखा था और वहीं से इसको बुलाया गया। बुलाने के पश्चात इसको पता चला तो युद्ध के युद्ध में ये आराम शाह को मार देता है। मार देने के पश्चात ये इल्तुतमिश शासक बन जाता है। इतनी रामकथा आपने पढ़ ली थी, किस प्रकार से बेचा गया, किस प्रकार से खरीदा गया, तो ये सारी जानकारी हमें प्राप्त होती है। प्रधान काजी घोड़े के व्यापारी को बेचा, को बेचा, ठीक है। इसके पश्चात घोड़े के व्यापारी ने प्रधान काजी को बेचा, को बेचा, ठीक है। इसके पश्चात ने खरीदा इसको, ऐबक ने खरीद लिया, खरीदा, ठीक है, ऐबक ने खरीदा, ठीक है, ऐबक ने खरीदा, ठीक है। और एक लाख जीतल में इसको ऐबक ने खरीदा था प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। और कहा जाता है एक ये सेवकों का व्यापार करने वाला था, उससे खरीदा था, ठीक है, एक सेवकों का व्यापार करने वाला, या कहा जाता है कि एक स्थान से दूसरे देव व्यापार हुआ करते थे पहले, खूब प्रचलित थे, या सैनिकों का व्यापार करने वाला था। इसने प्रधान, इसने किसने, इस प्रधान काजी ने भी इसको बेच दिया था। किसको बेचा था? इसने एक सेवकों को व्यापार करने वाले, सेवक व्यापार करने वाले को बेच दिया था, व्यापार व्यापारी को बेचा था, ठीक है, बेचा। और इस सेवकों के व्यापार करने वाले से इसने खरीदा, इसको सेवकों के व्यापारी से, सेवक व्यापारी से इसने ऐबक ने खरीदा। समझ में आ गया? व्यापारी था तो फिर से लेगा इसे एक हजार जीतल। ये एक, एक प्रकार की ये जमाने में चलने वाली ताम, तांबे की मुद्रा हुआ करती थी जीतल। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो इसमें खरीदता है। चलिए आगे चर्चाएं करते हैं।
और क्या क्या जानकारियाँ मिलती है। इल्तुतमिश शासक आखिरकार यहाँ का कहाँ का शासक बन जाता है भाई, अर्थात gulam vansh का शासक बन ही जाता है। अब इसकी बात करें इलबारी तुर्क, तुर्क था, ठीक है। अब और और क्या क्या चर्चाएं मिलती है इसके बारे में हम करते हैं, और क्या क्या जानकारियां मिलती है हमें जो देखते हैं प्यारे दोस्तों, ठीक है। चलिएगा बात करते हैं। तो देखिए क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों। तो एक तो ये ऐबक का दामाद था, ये भी ध्यान रख लें, ये यह ऐबक, ऐबक का दामाद था, दामाद था, क्या था भाई, दामाद था। इसको को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। क्या? गुलामों का, गुलामों का गुलाम कहा जाता है, गुलाम कहते, कहते हैं किसको? इल्तुतमिश को। क्यों कहते हैं? पहले किसका गुलाम? गोरी का गुलाम ऐबक, ऐबक का गुलाम कौन? गोरी का गुलाम ऐबक, ऐबक का गुलाम कौन? इल्तुतमिश। इस कारण गुलामों का गुलाम कौन था? गोरी, अर्थात गोरी किसका राजा था? इन दोनों का राजा था। इस कारण गुलामों का गुलाम किसको कहते हैं? तो इसको इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है, याद रह जाएगा। ऐबक की मृत्यु के पश्चात ये कहाँ का, कहाँ का गवर्नर था भाई? ऐबक की, ऐबक, ऐबक की मृत्यु के समय इल्तुतमिश, इल्तुतमिश बदायूं में था, बदायूं में था। और बदायूं का क्या था ये? गवर्नर था भाई, बदायूं का गवर्नर बना रखा था उसने। क्या था ये? बदायूं में था या बदायूं का गवर्नर था, ये भी ध्यान रखें, बदायूं का गवर्नर था, गवर्नर था। तो ये विशेष ध्यान रखें, गवर्नर था, बदायूं का क्या था? गवर्नर था, ठीक है। अब बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, ऐबक की मृत्यु के समय ये बदायूं का गवर्नर था। बदायूं के गवर्नर होने के पश्चात इसको न्योता कौन दिया जाता है? मिर्जा इस्माइल या इस्माइल खान के द्वारा इसको भेजा जाता है, निमंत्रण भेजा जाता है। कई सारे सरदारों ने इसको सहमति दी और सहमति देने के पश्चात इसको बुलाने वाला कौन था प्यारे दोस्तों? इस्माइल खान। इस्माइल खान के द्वारा इसको बुला लिया जाता है। बुला लेने के पश्चात फिर कुछ समय पश्चात ये इस्माइल खान और अन्य सरदार इसके खिलाफ हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? सबसे बड़ी चुनौती थी कि इसके जो राज्य की सबसे समस्या, सबसे बड़ी आंतरिक समस्या थी कि इसके सरदारों से कैसे निपटा जाए। ये बड़ी सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है और सबसे बड़ी समस्या का धीरे धीरे ये खात्मा करता है। और कहा जाता है कि जिसने बुलाया था वही इसके खिलाफ हो जाता है, वो अपने आप को राजा घोषित करने की सोचने लग जाता है। क्या करने लग जाता है अभी? अपने आप को राजा घोषित करने की सोचने को लग जाता है। ठीक है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। मिर्जा इस्मा जो इस्माइल खां था जिसने बुलाया था इसको, उसको आमंत्रित किया था, या आमंत्रित करने के पश्चात ये खुद को इसके विरुद्ध खड़ा कर लेता है। खड़ा करने के बावजूद प्यारे दोस्तों क्या करता है, करता ये है कि अपने आप को, कई सारे सामंत हुआ करते थे ऐसे जो अपने आप को क्या बनाना चाहते थे, राजा बनाना चाहते थे। क्या बनाना चाहते थे भाई? राजा बनाना चाहते थे। और राजा बनने के लिए कई सारों में होड़ हो रही थी। तो ये सारी समस्याओं का सामना करता है कौन? इल्तुतमिश। और इल्तुतमिश कहा जाता है कि जब इन सारे इन सारे समस्याओं का समाधान करता है धीरे धीरे। और ध्यान रखना क्या है आपको, इसके बारे में कहा जाता है जो फारसी इतिहासकार हैं तो अल्तमस कहकर संबोधित करते हैं। क्या कहकर संबोधित करते हैं भाई? फारसी इतिहासकार इसे अल्तमस, फारसी फारसी में इसे अल्तमस कहते हैं, अल्तमस कहते हैं। क्या कहते हैं? फारसी में इसे अल्तमस कहते हैं। क्या कहते हैं? फारसी में इसे अल्तमस कहकर संबोधित करते हैं। ध्यान रखना है आपको। ये सारी बात जाती है अल्तमस की। यही है जिसके बारे में कहा जाता है प्यारे दोस्तों, यह पहले राजधानी हुआ करती थी, यहाँ कहाँ लाहौर राजधानी हुआ करती थी। और लाहौर राजधानी होने के पश्चात कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि लाहौर राजधानी होने के पश्चात ये लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित क्या करता है, लाहौर से अपनी राजधानी किसको बनाता है, दिल्ली को बनाता है। तो ये भी ध्यान रखना है, लाहौर, लाहौर के स्थान पर, स्थान पर दिल्ली को, दिल्ली को राजधानी बनाता है।
दिल्ली को राजधानी बनाता है। कौन बनाता है भाई? इल्तुतमिश दिल्ली को राजधानी बनाता है। लाहौर के स्थान पर किसको राजधानी बनाता है? दिल्ली को राजधानी बनाता है। ये विशेष ध्यान रखना है। चलिए, दिल्ली को राजधानी बनाता है और दिल्ली को राजधानी बनाने के पश्चात अपना सारा कार्य का संचालन अब कहाँ से होगा भाई? दिल्ली से होगा। ठीक है, इससे पहले राजधानी क्या हुआ करती थी? लाहौर हुआ करती थी। और कहा जाता है कि डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद शर्मा इसको दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक मानते हैं। क्या डॉक्टर जो ईश्वरी प्रसाद शर्मा हैं वो इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक मानते हैं। ठीक है, याद रख लेना ये एक एक चीज मैं आपको यहाँ लिखता भी चलता हूँ। चलिएगा भाई, डॉक्टर डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद शर्मा, डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद शर्मा इल्तुतमिश को इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का दिल्ली सल्तनत दिल्ली सल्तनत का वास्तविक वा, वास्तविक संस्थापक मानते हैं। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक मानते हैं। कौन मानते हैं प्यारे दोस्तों? दिल्ली जो ईश्वरी प्रसाद शर्मा हैं ये इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहकर संबोधित करते हैं। और ऐसा कहा जाता है प्यारे साथियों कि इनकी जो इल्तुतमिश पहला शासक था, इल्तुतमिश पहला शासक था जो बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में बगदाद के खलीफा से सुल्तान के पद की वैधानिक मान्यता प्राप्त करता। क्या दिल्ली सल्तनत का इल्तुतमिश पहला शासक था जो बारह सौ निन्यानवे में किससे बगदाद के खलीफा से क्या सुल्तान पद की वास्तविक मान्यता प्राप्त करता है, कि सुल्तान पद की वास्तविक मान्यता प्राप्त करता है, याद रखना।
सुल्तान पद की वास्तविक मान्यता प्राप्त करने वाला ये पहला शासक था और अपने आप को सुल्तान घोषित करने वाला दिल्ली सल्तनत का ये प्रथम शासक माना जाता है। समझ में आ गया? दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसको मानते हैं हम? इल्तुतमिश। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक वास्तविक सुल्तान जो प्रथम सुल्तान घोषित किया गया था, यानी कि खलीफा से बारह सौ निन्यानवे में ये क्या प्राप्त कर लेता है? सुल्तान का पद प्राप्त करता है। यानी कि आपको पता है कि जो खलीफा हुआ करता था ये समस्त प्रकार के जितने भी मुस्लिम या तुर्क शासक हुआ करते थे उनका सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? खलीफा होता था, जो कहाँ पर बैठता था इनका? अरब देश में। कहाँ पर बैठता था? अरब में बैठता था और वहां से ये शासन संचालित करता था और इसके एवज में ये टैक्स पे करते थे। इसको खलीफा को ये टैक्स देते थे राजा, और वो जो उपाधि धारण करते थे उससे उपाधि धारण कर दी सुल्तान वगैरह की जो सनद सनद प्राप्त करते, सनद का मतलब पत्र होता है प्यारे दोस्त, सनद का मतलब एक प्रकार से सनद यानी कि आशीर्वाद कहते, पत्र कहते, प्रकार से सनद प्राप्त करते थे। सनद प्राप्त करने के पश्चात ये उसको सुल्तान की उपाधि मिलती थी। क्या मिलती थी भाई? सुल्तान की उपाधि मिलती थी और सुल्तान की उपाधि मिलने के पश्चात वो अपने आप को सुल्तान घोषित करता था, वहां का शासक। तो सबसे पहले दिल्ली सल्तनत का जो शासक था वो पहला शासक कौन था जो सल्तनत में सनद प्राप्त करता है या सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला इल्तुतमिश था। कौन था भाई? इल्तुतमिश प्रथम शासक था। ठीक है, याद रह जाएगा। तो इसी चीज को लिखते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। इल्तुतमिश, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का, दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था। ने खलीफा से, खलीफा से सनद या सुल्तान, सुल्तान का पद धारण किया, पद प्राप्त किया, पद प्राप्त किया और कब किया भाई? बारह सौ निन्यानवे में। कब किया भाई? बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। ठीक है, बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसने क्या किया? सनद प्राप्त किया। सनद का मतलब क्या होता है? एक प्रकार का पत्र व्यवहार हुआ करता था, सनद भेज देता था, उसका मतलब यही है कि सुल्तान, ठीक है, सुल्तान पद धारण किया या प्राप्त किया, के द्वारा प्राप्त किया गया भी ये सुल्तान का पद जो है अपने इल्तुतमिश द्वारा। ये प्रथम अपने आप को प्रथम स्वतंत्र शासक मानता है दिल्ली सल्तनत का। क्या है? बगदाद के खलीफा से ये क्या करता है? ठीक है, बगदाद अरब में, ठीक है, बगदाद के खलीफा से ये क्या प्राप्त कर लेता कर, कर लेता है, सुल्तान का पद प्राप्त कर लेता है और सुल्तान पद की वैधानिक मान्यता प्राप्त कर लेता है। ठीक है, कहा जाता है कि इल्तुतमिश को खलीफा ने इल्तुतमिश को सुल्तान ए आजम या सुल्तान ए मोमिन की उपाधि दी। खलीफा ने खलीफा ने इल्तुतमिश को इल्तुतमिश इल्तुतमिश को किसकी? खलीफा ने इल्तुतमिश को सुल्तान ए आजम सुल्तान ए आजम और दूसरी जो उपाधि दी जाती है सुल्तान ए मोमिन व व सुल्तान ए मोमिन मोमिन की उपाधि दी की उपाधि दी दी भाई? ये खलीफा के द्वारा प्रदान की जाती है। किसको प्रदान की जाती है? ये खलीफा के द्वारा इल्तुतमिश को प्रदान की गई जो उपाधि है। दोनों उपाधियां किसको संबोधित की जाती है? ये इल्तुतमिश को खलीफा के द्वारा संबोधित की जाती है। विशेष रूप से ध्यान रखने योग्य बात है प्यारे दोस्तों, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है और ये याद भी रखना है आप, ठीक है। चलिए, दिल्ली में सर्वप्रथम दिल्ली में अमीरों का दमन किया इसने। क्या किया भाई? जो अमीर मैंने थोड़ी देर पहले आपको जिक्र किया था, सरदार जो अमीर सरदार थे उनका ये आंतरिक आंतरिक मामले में बहुत हस्तक्षेप कर रहे थे अपने आप को। क्या कई सारे सरदार थे प्यारे दोस्तों जो अपने आप को राजा बनाना चाहते थे, इल्तुतमिश को हटाना चाहते थे। तो इनका सर्वप्रथम तो इनका दमन किया किसने? इल्तुतमिश ने इनका दमन किया और दमन करने के पश्चात ये वास्तविक सुल्तान बना और सुल्तान बनने के पश्चात प्यारे दोस्तों अलग अलग कार्यों में इसका ध्यान। पहले तो भैया आपको पता है कि सबसे बड़ी क्या होती है? ग्रह, घर की समस्या। और घर की समस्या ही एक बार आप जो घर की समस्या है उसको लेकर बहुत टेंशन में आ जाते, कोई भी व्यक्ति हुआ कि जिसके बाहर वाले की तो बाद में आती है समस्या, लेकिन पहले घरेलू जो समस्या है उनकी बहुत टेंशन होती है और उसका दिमाग भी नहीं लगता, ये वो दुनिया भर की चीज़ चलती है। तो सबसे पहले इसने किसका खात्मा किया, सबसे पहले आंतरिक जो सरदार थे वहाँ के अमीर थे, जो अमीर सरदार हुआ करते थे, हटाया सबसे पहले का खात्मा किया और कई सारे अमीरों ने इसका इसको अपने आप को सुल्तान की उपाधि जो प्राप्त की थी इसने अपने आप को, इसने सुल्तान की प्राप्ति तो सुल्तान की उपाधि तो प्राप्त कर ही ली थी, लेकिन अपना राजा मानना स्वीकार कर लिया और वो शांत हो गए। किसी भी प्रकार से ले दे के, दे दा के, कूट काट के, जैसे भी तैसे इनको शांत किया। तो ध्यान रखना प्यारे दोस्तों, सर्वप्रथम सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने दिल्ली के दिल्ली के अमीर अमीर सरदारों का दमन किया दमन किया, इनका दमन किया या खात्मा किया, कैसे भी समझ लो। सर्वप्रथम इनका इलाज किया, भाई तुम कैसे नाटक कर रहे हो, नाटक कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो, ये सारी चीजें अर्थात सुल्तान की कहा जाता है इसी के पश्चात, ठीक है। तो पश्चात कहा जाता है प्यारे दोस्तों सुल्तानगढ़ी का मकबरा बनाता है और ये इल्तुतमिश का पुत्र बारह सौ इक्कीस पुत्र की नासिरुद्दीन मोहम्मद की मृत्यु याद में बनवाया जाता है, भारत का पहला मकबरा होता है, ठीक है। ध्यान रखना, ये अमीरों का दमन करता है। और भी काफ़ी सारी इसके सामने आती है भाई। एक जो कहा जाता है यल्दोज हुआ करता था, यल्दोज, और यल्दोज ने क्या कर लिया था उधर अपने आप को कहाँ पर लाहौर वाहोर पर सब गजनी का शासक घोषित कर दिया था। गजनी का शासक घोषित करने के पश्चात ये वो क्या कहता है कि कुछ कुछ उपहार स्वरूप भेजता है और उपहार स्वरूप कहा जाता है कि जब ये राजा बना ही था, शासक बना ही था यहाँ का, उपहारों को ये अपमानजनक रूप से ग्रहण कर लेता है। क्या करता है, अपमानजनक रूप से ग्रहण करता है और ग्रहण करने के पश्चात इसको अपमान तो होता है, क्योंकि इसके साम उस टाइम पर सामने बहुत बड़ी समस्या ये थी, एक तो आंतरिक मामले में जो है विद्रोह चल रहे थे और आंतरिक मामलों में विद्रोह चलने के पश्चात ही उसको उसका जवाब नहीं दे पाया, इस कारण अपमानजनक तौर से उसने ये सारे क्या कर लिए थे, स्वीकार कर लिए थे। और वो क्या चाहता था, यल्दोज जो चाहता था प्यारे दोस्तों ये क्या चाहता था भाई तू मेरा क्या है, गुलाम है। क्या चाहता था, गुलाम है, अर्थात मेरे अधीन रहे, ये चाहता था, ठीक है। तो ये सारे मामले इसके सामने इसके जीवन की समस्याएं थी, लेकिन उसने स्वीकार किया, अपमान भी सहा फर्स्ट टाइम पे, और अपमान सहने के पश्चात तो उसने सोचा कि यल्दोज ने कि भाई ये मेरा गुलाम कहलाएगा, अब इसे मैं मेरे अधीन कार्य करेगा, तो उपहार भेंट कर लिए। बाद में इसने सुल्तान की उपाधि धारण कर ली, तो अपने आप ही वो दोस्त हो गया। ठीक है प्यारे दोस्तों, चलिए आगे बात करते हैं। तो सुल्तानगढ़ी का मकबरा की बात कर बता रहा हूँ तो मैं आपको सुल्तानगढ़ी का मकबरा किसकी बात करें, सुल्तानगढ़ी का मकबरा, सुल्तान सुल्तानगढ़ी सुल्तानगढ़ी का मकबरा मकबरा। और सुल्तानगढ़ी का मकबरा ये भारत का प्रथम मकबरा माना जाता है। क्या ये भारत का, यह यह भारत का भारत का प्रथम मकबरा है, मकबरा मकबरा है, ठीक है। इसके पश्चात बात करें, ये इसने अपने पुत्र की याद में, ये में अपने पुत्र की याद में बनवाया था इल्तुतमिश ने। इसका निर्माण की बात करें तो निर्माण किसने करवाया, इसका निर्माण जो करवाया, निर्माण करवाया इल्तुतमिश ने। किसने करवाया, इल्तुतमिश ने करवाया। किसने करवाया भाई, इल्तुतमिश ने। किसकी याद में करवाया, अपने पुत्र की याद में। किसके याद में करवाया भाई, इसने अपने पुत्र की याद में करवाया, नासिरुद्दीन मोहम्मद की याद में, ठीक है। और कब करवाया था, बारह सौ इकतीस में। कब करवाया भाई, बारह सौ इकतीस में इसका निर्माण करवाया अपने पुत्र, अपने पुत्र पुत्र नासिरुद्दीन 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 मोहम्मद मोहम्मद की याद में, याद में का निर्माण करवाया, निर्माण करवाया, ठीक है। इसका किसका, इस सुल्तानगढ़ी के मकबरे का निर्माण करवाया है, ठीक है। तो ये विशेष ध्यान रखना, सुल्तानगढ़ी का मकबरा जो भारत का प्रथम मकबरा माना जाता है, ये नासिरुद्दीन की याद में बनाया जाता है, याद रखना, ठीक है। इसके पश्चात प्यारे दोस्तों, इसने कहा जाता है अपने साम्राज्य को सही ढंग से चलाने के लिए और साम्राज्य का विस्तार करने के लिए, अपनी शासन व्यवस्था को संचालित करने के लिए चालीस अधिकारियों का एक संगठन बनाया। क्या बनाया? 40 व्यक्तियों का एक संगठन बनाया या 40 अमीर सरदारों का एक संगठन बनाया, जिसे तुर्कान ए चहलगानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? तुर्कान ए चहलगानी कहा जाता है। और तुर्कान ए चहलगानी का मतलब है 40 व्यक्तियों का संगठन। क्या है प्यारे दोस्तों? 40 व्यक्तियों का संगठन, जिसके हिसाब से कहा जाता है कि अपने राज्य को चलाया करता था, अपने शासन को चलाया करता था। कौन? इल्तुतमिश। तो इसका निर्माण करने वाला कौन था? तुर्कान ए चहलगानी। यहां पर ध्यान रखें, तुर्कान ए चहलगानी। किसकी बात करें? तुर्कान, तुर्कान ए, तुर्कान ए चहलगानी, ठीक है, तुर्कान ए चहलगानी ये एक क्या था? एक संगठन था भाई। क्या था ये? संगठन था। और ये संगठन क्या था? क्या था ये? एक प्रकार का संगठन। क्या था भाई? ये एक प्रकार का संगठन था। ये 40 सरदारों का, कितने? 40 व्यक्तियों का, 40 व्यक्तियों का, 40 व्यक्तियों का, व्यक्तियों का संगठन था। क्या था ये? संगठन था, 40 व्यक्तियों का संगठन था। इनके हिसाब से, इन इनके हिसाब से, इनके हिसाब से यह शासन चलाता था, यह शासन, शासन चलाया करता था, चलाया करता था। इनके हिसाब से ये शासन चलाया करता था कौन? इल्तुतमिश। तुर्कान ए चहलगानी एक प्रकार का क्या है प्यारे दोस्तों? एक संगठन है। और इसका गठन किसके द्वारा किया गया? इस संगठन का निर्माण, इस संगठन का जो निर्माण है प्यारे दोस्तों, संगठन का निर्माण जो किया गया, वो निर्माण की बात करें, इस संगठन का निर्माण जो किया गया वो इल्तुतमिश के द्वारा, के द्वारा, इल्तुतमिश के द्वारा, इल्तुतमिश के द्वारा कर, किया गया। और इल्तुतमिश के द्वारा इसका निर्माण ही नहीं किया गया प्यारे दोस्तों, तो वास्तव में रूप भी प्रदान किया गया, ठीक है। और बाद में इसका खात्मा जो अंत किया जाएगा वो बलबन के द्वारा किया जाएगा, इल्तुतमिश ने किया। और इसका अंत, अंत की बात करें तो अंत करने वाला कौन होगा? बलबन। कौन होगा? बलबन। आगे कर बलबन इसका अंत कर देगा। क्या कर देगा? इसका खात्मा कर देगा, इसको सटा देगा। सबसे पहले इसको सटाता है और कहा जाता है ये इसे और क्या का नाम दिया था, जाता है भाई? इसे चातान ए चहलगानी भी कहा जाता है। क्या? चातान ए चहलगानी भी कहा जाता है। और देखिएगा इसका उपनाम चालीसा भी मिलता है। क्या मिलता है? इसका उपनाम, उपनाम की बात करें का उपनाम, उपनाम क्या मिलता है? चालीसा। क्या मिलता है भाई? चालीसा। क्योंकि चालीसा क्यों कहा जाता है दोस्तों? चालीस व्यक्तियों का संगठन था। और इसका अन्य नाम क्या मिलता है? और चातान ए चहलगानी। क्या मिलता है? चातान, चातान ए चहलगानी। क्या? चहलगानी, चातान ए चहलगानी भी इसका नाम मिलता है। ये भी कहकर इसको संबोधित किया जाता है इस संगठन को। समझ में आया प्यारे दोस्तों? तो ये सारा किसका बारे में हम पढ़ रहे थे? ये तुर्कान ए चहलगानी। इल्तुतमिश ने ही सुल्तान पद को वंशानुगत किया। तो पर किया भाई इल्तुतमिश ने यहाँ से कह दिया कि अब खलीफा को कोई जरूरत नहीं है कि अब खलीफा से इसके बाद वाले जो शासक आएंगे खलीफा से मान्यता प्राप्त करने की जरूरत नहीं है। इल्तुतमिश ने सुल्तान के पद को, किसको प्यारे दोस्तों, सुल्तान के पद को क्या कर दिया? वंशानुगत कर दिया। यानी कि मेरे बाद जो भी बड़ा शासक बनेगा वो अपने आप में सुल्तान कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सुल्तान कहलाएगा। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, अपने आप में सुल्तान बनेगा वो, जो भी राजा बनेगा, जो भी शासक बनेगा मेरे बाद में सब सुल्तान ही कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? सुल्तान कहलाएंगे। और ये इल्तुतमिश पहला शासक था जिसने ऐसा कार्य किया। क्या किया प्यारे दोस्तों? इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने सुल्तान के पद को वंशानुगत कर दिया। इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने सुल्तान के पद को वंशानुगत कर दिया, वंशानुगत कर दिया। क्या कर दिया? सुल्तान के पद को वंशानुगत कर दिया। ठीक है, याद रखना। इल्तुतमिश ने सुल्तान के पद को क्या कर दिया प्यारे दोस्तों? वंशानुगत कर दिया। अर्थात जो भी मेरे बाद में शासक बनेगा वो अपने आप में सुल्तान ही कहलाए। इक्ता प्रथा का प्रारंभ भी इल्तुतमिश के द्वारा किया जाता है। किसका? इक्ता प्रथा। ध्यान से समझना प्यारे दोस्तों, इक्ता प्रथा किसकी बात कर रहे हैं? इक्ता प्रथा। इक्ता प्रथा का प्रारंभ। इक्ता प्रथा क्या है प्यारे दोस्तों? यहाँ पर ये चीज ध्यान से समझना, एक एक चीज समझने की योग्य है। इक्ता प्रथा, इक्ता प्रथा का जो प्रारंभ है।
प्रारंभ, प्रारंभ किसने किया? इल्तुतमिश ने। किसने किया? इल्तुतमिश ने किया। किसने किया भाई? किसने इसका प्रारंभ किया। क्या है इक्ता प्रथा किसे कहें? इक्ता प्रथा हुआ करती थी प्यारे दोस्तों, कोई भी सैनिक है, कोई भी सैनिक था, उसको वेतन न देकर यानी कि पैसे न देकर उसको भूमि दान में भूमि भूमि दे दी जाती थी। मान लीजिए कोई किसी स्थान विशेष का सैनिक है, जैसे ये बदायूं का गवर्नर जनरल गवर्नर हुआ करता था, बदायूं के गवर्नर के एवज में वो कोई वेतन नहीं देता, अर्थात सैनिकों के लिए उससे खुश होकर, उसके कार्य से खुश होकर क्या करता था राजा, राजा या सुल्तान क्या करता था, वो भूमि दे देता था। भूमि से जो भी कर मिलता था, जो भी आय होती थी, उसको वो वेतन के रूप में स्वीकार करता। अर्थात भूमि देना ही क्या कहलाती, इक्ता प्रथा। यानी किसी भूखंड को दे दिया जाता था, मान लीजिए दस बीस बीघा, ये बीस बीघा तेरे को भूमि दी जाती है, अब इसकी जो भी आय होगी वो क्या कहलाएगी, तेरी जो भी आय आय होगी इससे वो क्या कहलाएगी, तेरा वेतन होगा। क्या होगा भाई? ठीक है, क्या होगा भाई? इक्ता प्रथा कहलाएगी। समझ में आ गया? तो इक्ता प्रथा यही होती है। और यही इक्ता प्रथा होने के पश्चात प्यारे दोस्तों, तो भूमि का टुकड़ा किसको दे दिया जाएगा? चलिएगा सुनिएगा प्यारे दोस्तों, तो इक्ता प्रथा का प्रारंभ किसने किया? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने इसका प्रारंभ कर दिया। प्रारंभ करने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, होता यह है कि इसके तहत इसके तहत इसके तहत सैनिक को सैनिक को वेतन के स्थान पर स्थान पर भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था। भूमि का भूमि का टुकड़ा टुकड़ा दिया जाता था, का टुकड़ा दिया जाता था भी भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था। और भूमि का टुकड़ा से जो आय होती थी उसको कहा जाता है कि इस इक्ता प्रणाली का जो अंतिम खात्मा जो करता है वो बाद में जाकर अलाउद्दीन खिलजी होता है प्यारे दोस्तों, और अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा समाप्त कर दिया जाता है। किसके द्वारा? इस प्रथा को, इस प्रथा को, इस प्रथा को अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी अलाउद्दीन खिलजी खिलजी द्वारा समाप्त किया गया, समाप्त किया गया था, ठीक है। इस प्रथा को किसके द्वारा समाप्त किया गया था भाई? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा समाप्त कर दिया गया था। बाद में जाकर कहा जाता है इल्तुतमिश ने शुद्ध पारसी के सिक्के चलाए थे। क्या? इल्तुतमिश ने शुद्ध पारसी सिक्के चलाए थे। कौन से सिक्के चलाए थे, थे? इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने शुद्ध शुद्ध फारसी फारसी सिक्के, शुद्ध फारसी सिक्के चलाए थे, चलाए थे, ठीक है। शुद्ध फारसी सिक्के चलाए थे। उसके पश्चात बात करें कि इल्तुतमिश ने शुद्ध फारसी सिक्के चलाए और शुद्ध फारसी सिक्के चलाने के पश्चात प्यारे दोस्तों कहा जाता है चांदी का जो सिक्का था उसे टंका कहा जाता और तांबे का जो सिक्का था उसे जीतल कहा जाता। क्या? चांदी के, चांदी का सिक्का, सिक्का क्या कहलाता भाई? टंका। क्या कहलाता? टंका। और जबकि तांबे का, किसका प्यारे दोस्तों? तांबे का सिक्का, तांबे का सिक्का क्या कहलाता भाई? तांबे का सिक्का जो कहलाता जीतल। क्या कहलाता? जीतल। क्या कहलाता प्यारे दोस्तों? तांबे का जो सिक्का चलाया गया इसके द्वारा उसको क्या कहा गया भाई? जीतल कहा गया। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। चांदी का तो टंका चलाया और इसका तांबे का क्या चलाया, इसके द्वारा जीतल चलाया गया। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, और यहाँ से कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। और क्या क्या जानकारियां मिलती है भाई इसके बारे में, और जानकारियां हम देखें तो इसी के द्वारा, इल्तुतमिश के द्वारा कुतुब मीनार का जो निर्माण था वो पूर्ण करवाया गया। तो ये कुतुब मीनार का, कुतुब मीनार, मीनार का निर्माण, निर्माण पूर्ण करवाया, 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 ठीक है। कुतुब मीनार का निर्माण प्रारंभ किसने किया? ऐबक ने किया और इसने पूर्ण करवाया। बाद में उसकी बिल्डिंग ध्वस्त हो जाती या उसकी मंजिल ध्वस्त हो जाती, उसके बाद फिरोज तुगलक उसका पुनर्निर्माण भी करवाता, ठीक है। तो कहा जाता है कि कुतुब मीनार का निर्माण पूर्ण करवाने का श्रेय किसको जाता? अपने इसी को जाता, ठीक है। कहा जाता है कि इसका दरबारी जो विद्वान हुआ करता था, कौन हुआ करता? मिनहाजुद्दीन सिराज। और इसके द्वारा मिनहाजुद्दीन सिराज द्वारा एक तबकात नासिरी नामक पुस्तक की रचना की जाती है।
मिनहाज मिनहाजुद्दीन सिराज सिराज इसके द्वारा किसकी रचना की जाती है? इसकी रचना है प्यारे दोस्तों के दरबारी इतिहासकार हुआ करता था जिसने तबकाते नासिरी ग्रंथ की रचना की। इसकी रचना क्या थी प्यारे दोस्तों? इसकी रचना थी प्यारे दोस्तों, ये इसका दरबारी विद्वान था मिनाजुद्दीन सरवार, इसका इसका इल्तुतमिश का इसका का दरबारी विद्वान था। क्या था ये? दरबारी विद्वान था, दरबारी दरबारी विद्वान विद्वान था, ठीक है, दरबारी विद्वान था। उसके पश्चात बात करें कि रचना, रचना की बात करें कि जो रचना है प्यारे दोस्तों कौन सी रचना मानी जाती है? तबकाते नासिरी। कौन सी? तबकाते की रचना, तबकाते नासिरी, तबकाते नासिरी, तबकाते नासिरी की रचना मानी जाती है। तबकाते नासिरी इसकी रचना मानी जाती है। किसकी? मिनाज सिराज की। कहा जाता है ख्वाजा साहब गरीब, ख्वाजा गरीब नवाब की दरगाह का निर्माण प्रारंभ करवाया था इसने। कहाँ पर? अजमेर में, ये भी ध्यान रखना। और जबकि समाप्त किसने करवाया था? हुमायूं ने। ख्वाजा गरीब नवाज की जो दरगाह है उसका निर्माण प्रारंभ करवाया था ख्वाजा ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह का निर्माण प्रारंभ कहाँ पर? अजमेर में, अजमेर, ठीक है, करवाया, करवाया, ठीक है। इसका पूर्ण निर्माण बाद में, पूर्ण निर्माण कौन करवाता है? हुमायूं। पूर्ण निर्माण पूर्ण कौन करवाता है? हुमायूं। कालांतर में आएगा हुमायूं, हुमायूं इसका पूर्ण निर्माण करवाएगा, ठीक है। पूर्ण कौन करवाता है? निर्माण तो इसने प्रारंभ करवा दिया, लेकिन हुमायूं के द्वारा इसको पूर्ण करवाया गया। इल्तुतमिश ने तारकिन तारकिन की दरगाह का निर्माण करवाया नागौर में। तारकिन की दरगाह, तारकिन की दरगाह का निर्माण करवाया कहाँ पर? नागौर में। इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने तारकिन साहब या इल्तुतमिश ने नागौर में, कहाँ पर? नागौर में, नागौर कहाँ पर पड़ता है? राजस्थान में, ठीक है। नागौर राजस्थान में का निर्माण करवाया तारकिन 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 की दरगाह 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 का निर्माण करवाया करवाया, ठीक है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों। ये तारकिन शाह की दरगाह या ता, तारकिन की दरगाह कहाँ पर है? नागौर में बनी हुई है। इसका निर्माण कौन करवाता है? इल्तुतमिश के द्वारा करवाया जाता है। और बातें करें तो चंगेज खां से बचने के लिए, किससे बचने के लिए प्यारे दोस्तों? चंगेज खां से बचने के लिए कहा जाता है कि यहाँ पर क्या चंगेज खां से बचने के लिए ख्वारिज्म की बात करें तो ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को अपने यहाँ शरण दी थी, शरण नहीं दी, सॉरी, ठीक है। चंगेज खां, चंगेज खां से बचने के लिए ख्वारिज्म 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 के सम्राट कौन? जलालुद्दीन को, ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को, सम्राट जलालुद्दीन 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 को शरण नहीं दी, को शरण नहीं दी। किसने भाई? इल्तुतमिश ने। ने कहा जाता है कि इस चंगेज खां से बचाने के लिए इस ख्वारिज्म को शरण नहीं दी, क्योंकि अगर ये शरण देते था तो बाद में इसको चंगेज खां का आक्रमण का सामना करना पड़ता। और कहा जाता है कि ये बहुत बड़ा खिलाड़ी था भाई इस क्षेत्र का, तो इस कारण इसने शरण नहीं दी। तो कारण इसके पश्चात युद्ध की बात करें तो इसने चंगेज खां मंगोल के आक्रमण किया, को रोका। चलिए नेक्स्ट बात करें, युद्ध की बात करें तो किसके? चंगेज खां, चंगेज खां के आक्रमण को रोका। क्या किया? चंगेज खां के आक्रमण को रोका कहा जाता है। कब रोका प्यारे दोस्तों? ये 1221 की बात है। कब? 1221 में। कब? 1221 में इसने चंगेज खां को रोका। उसके पश्चात बात करें तो इसने 1226 में रणथंभौर विजय किया। इसने बारह सौ छब्बीस, हाँ बारह सौ छब्बीस में रणथंबोर, किसके विजय की? रणथंबोर, रणथंबोर पर विजय, रणथंबोर विजय की, रणथंबोर विजय किया, विजय किया, ठीक है, रणथंबोर विजय किया। उसके पश्चात बात करें तो बारह सौ छब्बीस में तो रणथंबोर को विजय कर लिया। इसके पश्चात बारह सौ बत्तीस में कहा जाता है ग्वालियर विजय किया। बारह सौ बत्तीस में, बारह सौ बत्तीस में, बारह सौ बत्तीस ईस्वी में ग्वालियर, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों? ग्वालियर विजय किया, क्या ग्वालियर विजय किया, ठीक है, ग्वालियर पर विजय प्राप्त की। उसके पश्चात बात करें तो बारह सौ बत्तीस में नागदा उदयपुर पर विजय प्राप्त की। बारह सौ, बारह सौ बत्तीस ईस्वी में ही ने किस पर? नागदा, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों? नागदा, नागदा उदयपुर, नागदा उदयपुर कहाँ पर? राजस्थान में ना। नागदा उदयपुर पर विजय प्राप्त की, विजय प्राप्त की, ठीक है, विजय प्राप्त की, ठीक है। यहाँ पे नागदा उदयपुर में कहा जाता है एकलिंगी जी का मंदिर यहीं पर नागदा उदयपुर में माना जाता है प्यारे दोस्तों, और कैलाशपुरी उदयपुर में, सॉरी कैलाशपुरी उदयपुर में या नागदा उदयपुर में ही एकलिंगी जी का मंदिर माना जाता है। इस पर भी विजय प्राप्त करने का कार्य किसके द्वारा किया गया? इस पर विजय प्राप्त करने का कार्य के द्वारा किया जाता है। इसके पश्चात बात करते हैं इल्तुतमिश के द्वारा, ठीक है। इसके पश्चात बात करें तराइन का युद्ध, तराइन, तराइन का तृतीय युद्ध, तृतीय युद्ध, तराइन का जो तृतीय युद्ध है तो बात करें प्यारे दोस्तों बारह सौ सोलह में कब लड़ा गया? बारह सौ सोलह में लड़ा जाता है। तराइन का तृतीय युद्ध बारह सौ सोलह में लड़ा जाता है। ये किस किस के बीच होता है प्यारे दोस्तों? ताजुद्दीन यल्दोज और इल्तुतमिश के द्वारा, के द्वारा होता है। मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि ये अपनी क्या भेजता है, बेइज्जती करने के लिए क्या भेजता है प्यारे दोस्तों इसको, ये अपने प्रारंभिक अवस्था में बेइज्जती करने के लिए इसके अपनी ओर से उपहार भेज देता है। उपहार को ये उस समय तो स्वीकार कर लेता है, लेकिन समय आने के पश्चात ही इसके बीच में युद्ध होता है। ताजुद्दीन यल्दोज, ताजुद्दीन, ताजुद्दीन यल्दोज, ताजुद्दीन यल्दोज वर्सेज कौन? इल्तुतमिश, इल्तुत, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश में कहा जाता है इल्तुतमिश विजय होता है। कौन विजय हुआ? इल्तुतमिश विजय होता है और ये पराजित हो जाता है। क्या होता है भाई? ये पराजित हो जाता है। कौन? ताजुद्दीन, ताजुद्दीन यल्दोज पराजित होता है। अब पराजित होने के पश्चात प्यारे दोस्तों अब इसका डर खत्म हो जाता है, ठीक है।
अब इसका डर खत्म हो जाता है, ये उपहार भेजा था तो एक बार पराजित करना ही था, ये उसी के दिल में खटक रही थी भाई, जब उसके पास व्यवस्था ही नहीं थी इल्तुतमिश के पास, और इल्तुतमिश के पास व्यवस्था ही नहीं थी तो उस समय इसने क्या भेज दिए थे, उपहार भेज दिए थे। उपहार भेज देने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, जब इसने देखा कि कोई बात नहीं, स्वीकार कर लिया, अपमानजनक रूप से इसने स्वीकार कर लिया, स्वीकार कर लिया तो कहा जाता है नेक्स्ट मोमेंट देखें तो इसके पश्चात काफ़ी सारी विडंबनाओं के साथ प्यारे दोस्तों इल्तुतमिश की जो मृत्यु है वो 1236 में हो जाती है। इल्तुतमिश की, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की जो मृत्यु है, इल्तुतमिश की मृत्यु क्या प्यारे दोस्तों, इल्तुतमिश की मृत्यु 1236 ईस्वी में, 1236 में हो जाती है। ठीक है, 1236 में इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है। मृत्यु हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों के निर्माण कार्य होते। तो प्यारे दोस्तों इसकी कुछ स्थापत्य कला की और जिक्र करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों, आज के लिए समय समाप्त होता है। मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।